गूपवर्निंग इस्टुटेंट्स हम्ने जो है अपना सिं माप सिंर प्रेजंट गर लिया था आज हम अपना नया टेंस पस इंडेफिनाइट टेंस को पढ़ेंगे पस इंडेफिनाइट टेंस जो है वच्चो उसे इसेосто Hi पास्टेंस देख प्लेस इवेंट से एक्षिन डेट टुक प्लेस इन अर्लिय टाइम और दा पास्ट पास्ट या फिर प्स न अज़ियों को नोट करते हैं जो कि पहले किये गये हों या फिर भूत काल में किये जा चुके हुँ जो काम क्या कर चुके हूँ हमने कल किये हैं परसो किये हैं या फिर जो आग सुभह किये हैं वो सभी क्या कहलाएंगे हमारे पास के कहलाएंगे वरतमान कौन सा है जो हम अभी कर रहे हैं और फ्यूचर जो हम कल करेंगे ठीक है एक आने वाला कल और एक बीता हुआ कल तो पास् जो मैं आपको conditions बताऊंगे किन-किन conditions में simple past को use किया जाता है तो सबसे पहले देखो affirmative sentence का sentence structure क्या होता है subject plus verb की second form plus object subject plus verb की second form plus object रवी subject रवी came here yesterday रवी subject came verb की second form come की second form came come, came, come here object and yesterday जो time show कर रहा है कि कल ये काम हुआ ता जिससे के हमें ये पता लग रहा है कि ये क्या चीज़ है past का tense है they went to Japan last month they subject went go की second form है to Japan last month next नेक्स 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 के sentence structure जो होता है subject plus did not did not लगाने के बाद में बच्चो जो है हम वर्ट की second form यूज करते हैं देखो अब did not से कैशिश हो किया कि अब पहले तो हम वर्ट की second form यूज करते हैं लेकिन अब वर्ट की first form क्यों यूज करें तो बच्चो देखो do की second form do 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 की second form होती है did ओके डू की second form क्या होती है डिड होती है तो जैसे हमने simple present में do does use किया था वैसे ही यहाँ पर हम डिड यूज करेंगे subject प्लस डिड नॉट प्लस वर्प की first form और उसके बाल हमारा object आएगा तो देखो sentence किसी बनाया रवी जो sentences हमने affirmative को बनाया उन्हीं को हम negative में change करते हैं रवी डिड नॉट फिर वर्प की first form कम केम थी यहां पर यहां पर क्या हो गई कम हो गई हमें पता है वर्प की first form कम होती है yesterday they did not go to Japan last month they did not did not के बाद वर्प की first form जब भी sentence में did not did आ जाएगा तो हम वर्प की first form यूज करेंगे next is interrogative sentences interrogative sentences को से से इंतेंसे होते हैं interrogative sentences वो sentences होते हैं जो कि हमें प्रश्न बताते हैं यह शो करते हैं कि हमने sentences क्या है question पुछने के लिए use किया रहा है ठीक है बाचो यह sentences जो है दो प्रकार के होते हैं जैसे एक तो क्या से सुरू होने वाले सेंटेंस और एक ऐसे सेंटेंस जिन में क्या क्यों कैसे वर्ड वाके के बीच में आते हैं ठीक है जो क्या से सुरू होने वाले सेंटेंस होते हैं और जो क्या क्यों कैसे सुरू होते हैं वह वर्ड से सुरू होते हैं तो देखो, सबसे पहले हम structure देखते हैं, did plus subject plus verb की first form और उसके बाद object और last में इसके kitchen mark जरूर होगा. देखो, इसी का हम बनाएं, did, ravie, did हमने पहले ले लिया, ravie subject बाद में verb की first form come here, yesterday, last में kitchen mark, did, they, go to Japan last month, kitchen mark, did, did के बाद subject दे और फिर verb की first form go. अब है double interrogative sentences, मैंने अभी अभी आपको होता है, wh word वाले sentences, तो wh word plus did, plus subject, plus verb की first form और उसके बाद object और last में kitchen mark, तो देखो, why did, why did, ravie, come here, yesterday, why wh word लगाया, फिर helping verb लगाई, उसके बाद हमारा subject और फिर verb की first form. ऐसे ही जो not वाले देखो, अगर इन sentences में not भी हो, तो कैसे करें, interrogative, negative sentences हो, तो तुमने कैसे use करें, तो wh word plus did, plus subject, plus not, plus verb की first form, उसके बाद object और last में kitchen mark, why did they not go to Japan last month के शिमा, तो why kitchen word है, did हमारी helping verb है, they subject है, और उसके बाद not use करते हैं, not जो है, हमेशा interrogative sentences में third place पे आएगा, फिर go to Japan last month, ओके बाद हो, तो देखो, ये थे आपके simple past tense के sentences तक चल, affirmative sentence के subject, plus verb की second form, plus object, negative sentence के subject, plus did not, plus verb की first form, plus object, और interrogative sentences के did, plus subject, plus verb की first form, plus object, and last में किश्यमा, double interrogative sentences जो है, उनमें wh word पहले आएगा, और जब interrogative negative sentences होंगे, तो उनमें जो है, subject के बाद में हम not का use करेंगे, ओके बच्चों, I hope कि simple past tense आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, Thank you, have a nice day.